जिले के यादर फूरोड इस्थित शिवप्रिया मेडिकल एस्टोर्ट के उपर आज रौशनी आई केर होस्पिटल का उद्गाटन फीता काटकर किया गया इस उसर पर आज नीशुलक इलाज भी किया गया जिसमें कई बुजुर्गों यों महिलाओं का इलाज भी फिरी में क किया गया डाक्टर रोशिने बताया कि शहर्काइं एक मात्र होस्पिटल है जहां अधुwnik मशियंओं के द्वारा बिना चस्मा का भी लेंस के माध्यम से इलाज किया रहा है उन्होंने बताया कि बच्चों के लिए या जिला का पहला होस्पिटल होगा जो बच्चों के आ मेरा नाम डॉक्टर रॉष्णी हुआ, रॉष्णी आई केर हॉस्पिटल से हूँ मैं और अभी आज हमारी ओपनिंग हुई है और यहाँ पे जो है कि आज हमने फ्री चेक अप रखा है आईस के लिए और काफी सारे पेशन्ट भी आया हैं, काफी सारे पेशन्ट दिखा करके पहले मैं अकंजोती आई हॉस्पिटल में साड़े चार सर से प्रैक्टिस करती थी, अभी मैं अपना प्रैक्टिस स्टार्ट कर रही हूँ, और यहाँ पे जो फैसिलिटीज है, आई से रिलेटेड हर चीज के लिए है, बच्चों के लिए इस्पेशालिटी है, कि बच्च के लिए हमने यहाँ पे फैसिलिटीज लाया है, बच्चों के लिए स्पेशली, प्लस की जो लोग बिहार में इंफेक्ट सबसे पहले, जो लोग कॉंटेक लेंस यूज करना चाते हैं, विदाउट चस्मा अपना रौश्णी रखना चाते हैं, तो कॉंटेक लेंस की भी फ सर्जरी के लिए भी प्लान कर रहे हैं स्टार्ट करने को, और मोतियबिन की सर्जरी भी यहाँ पर फैसिलिटीज कराई जाएगी, यहाँ का पता है यहाँ का पता है यादोपूर रोड कैलास होटल के सामने सिवप्रिया मेडिकल के उपर में, रोसनी आई केर हस्पिटल है डॉक्टर रोसनी जी हुई, यहाँ डॉक्टर है और इनी के द्वारा आज यहाँ पर इसका उधगाटन किया गया है, उधगाटन हुआ है और जितने भी गरीब आसाहय मरीज आये हैं, उनका निसुल किनों ने आज उनका आई का ट्रीटमेंट किया है, और मैं एक बात कहन अधुनिक तरीके से यह लोगों का इलाज करना चाहते हैं और सेवा करना चाहते हैं, इसलिए यहाँ गुपाल गंज वासियों से मेरा अपील होगा कि यहाँ आए और एक बार सेवा का मा का अवस्य दे इने, हो सकता है, जरूर हो सकता है, इनके हाथ से कुछ अच्छा हो, यस लिखा है, होना ही है, और जिसको अच्छा और हैंसम नजर आना है, वो यहाँ रोसनी आई हस्पिटल में एक बार वस्य आए, जिनका पता है, सुपरिया मेडिकॉल हॉल के उपर, नियर कैलास होटल.